सर आज मैं सिर्फ दो करोड दिल्ली वासियों के और से नहीं बलकि 135 करोड भारत वासियों के और से बोलने के लिए खड़ा हुआ हूँ सर इस से जादा समविधानिक गैर कानूनी कागस का टुकड़ा एक बिल के माध्यम से शायद ही आज से पहले कभी संसत भवन के भीतर लाया गया होगा और अपना वक्तविश शुरू करने से पहले मैं महाभारत के एक अंच का वर्नन करना चाहूँगा जिसे रामधारी सिंग दिनकर ने एक बहुती महत्वपूंट कविता में लिखकर बताया है जिसमें भगवान श्री कृष्ण एक शांती दूत बंद के पांडवों की ओर स हस्तिना पूर जाते हैं शांती का प्रस्ताव लेकर कवी लिखते हैं मैतरी की रा बताने को सबको सुमर्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीशन विद्वंच बचाने को भगवान हस्तिना पूराए पांडव का संदेशा लाए भगवान कहते हैं दो निया अगर तो आधा दो पर इसमें भी यदी बादा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धर्ती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर हसी न उड़ाएंगे पर दुर्योधन दुर्योधन वो भी दे न सका आशी समाज की ले न सका उल्टा हरी को बांधने चला जो असाध्य था उसे साधने चला जब नाश मनुछ पर छाता है पहले विवेक मर जाता है constitutional sin है और तीसरा कि ये administrative log jam यानि की प्रशासनिक गती रोध दिल्ली में कैसे पैदा कर देता है सर पहला राजनेतिक धोका ये कहानी है सर 1977 से लेकर 2015 की 40 लगभग 40 साल का लंभा संघर्ष भारतिय जनता पाटी ने दिल्ली में पूर्ण राज्य का दर्जा स्थापित करने के लिए किया 1977 में जब 3rd Metropolitan Council दिल्ली में था उसमें जनता पाटी की सरकार थी उन्होंने मता पास करकर कहा कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा बनाई लगातार पून्राजे की दर्जे की मांग करते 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 ये 1989 का लोकसभा का मैनिफेस्टों में BJP का लाया हूँ 1989 के मैनिफेस्टों में page number 361 पे point number 10 पे ये खहते हैं grant statehood to UT और डिली यानि कि 1989 से लेकर लगातार ये लोग दिली को पून्राजे का दर्जा दिलाने की मांग करते रहे करते रहे करते रहे यहां तक कि जब 1991 में Congress की सरकार ने दिली में विधान सवा का गठन किया उससे भी नापरियाप्त मांते होए लाल कृष्ण डवानी जी मदलाल खुराना जी सबने बयान दर्ज कराए कि ये भी दिली के साथ नयाई नहीं है दिली को पून्राजी का दर्जा मिलना चाहिए और हम इसके लिए आंदोलन चलाएंगे और लगातार इन लोगों ने संघर्ष किया आंदोलन किया सर 1998-1999 में फिर अपने मैनिफेस्टों में बीजेपी ने ये 1999 का मैनिफेस्टों है ये जारी करकर कहा कि हम दिली को पून्राजी का दर्जा देंगे पेज नमबर 132 पॉइंट नमबर 31 वी विल गिफ फून स्टेटूट टू डेली सर इन लोगों ने बड़ा अंदोलन चलाया संघर्ष किया सडकों पे लाठियाँ काही नजाने क्या क्या किया दिली को पून्राजी का दरजा दिलाने के लिए और अंतता वो दिन आया जिस दिन वाजपाई सरकार और वाजपाई सरकार के उप्रधान मंत्री आदरनिये लाल कृष्ण Debani जी इस सदन के भीतर एक बिल लाए The Constitutional Amendment Bill 2003 जो दिल्ली को पून राजिका दर्जा देता है ये बिल अडवानी जी इस सदन के भीतर लाए और कहा कि दिल्ली को अधिकार देने की जरूरत है दिल्ली को पून राजिका दर्जा भाजपा दिलाएगी यह भी बात खतम नहीं होती सर इसके बाद 2013 के अपने मैनिफेस्टों में BGP ने कहा हम पून राजिका दर्जा देंगे इनकी जून 2013 में National Executive की मीटिंग हुई उसमें मता पास करकर कहा हम दिल्ली को पून राजिका दर्जा देंगे यहां तक कि इनके सांसद इनके सांसद डॉक्टर हर्चवर्दन ने बयान दिया कि जब अधर्निय नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे हम दिल्ली को पून राजिका दर्जा देंगे यह इन समने सर लगातार बाते कहीं और दिल्ली को पून राजी का दर्जा दिलाने की मांग लगातार भारती जनता पार्टी दिल्ली वालों के सामने रखती रहे सर ये बिल सिरफ संविधान का और लोगतंतर का अपमान नहीं है ये बिल लाल कृष्ण अडवानी जी का अटल बिहारी वाजपाई जी का मदनलाल खुराना जी का सुश्मा सुराज जी का अरून जेटली जी का सब का अपमान करने का और उनके 40 साल के संधर्ष को मिट्टी में मिलाने का काम करता है सर मैं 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 मानिये ग्रह मंत्री जी का बयान लोक सबा में सुन रहा था उन्होंने कहा कि नहरू जी ने पंडित नहरू ने ये बात रखी थी कि दिल्ली को पून राज़े का दर्जा नहीं मिलना चाहिए मैं मानिये ग्रह मंत्री जी से कहना चाहता हूँ नहरू बादी मद बनिये अड़वानी वादी बनिये वाजपाई वादी बनिये और दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा देने का आज आपके पास एतिहासिक मौका है दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा दीजे सर इस बिल को लाने का असल कारण क्या है ये बिल क्यूं लाया गया है पिछले 25 साल में दिल्ली में छे बार विधान सबा के चुनाव हो छे के छे चुनाव भारती जंता पार्टी बुरी तरीके सेहारी यहां तक कि 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़े जनादेश की सरकार अर्विन केजरिवाल ने दिल्ली में बनाई क्यूंकि ये पिछले 25 साल चुनाव नहीं जीत पाए और अर्विन केजरिवाल और रहाम आदमी पार्टी के आने के बाद ये जानते हैं कि अगले 25 साल भी ये लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे तो सरकार को नश्च करने का काम करने चाह ना रहेगी सरकार और ना रहेगा चुनावों का महत्व ना रहेगी ना रहेगा बास ना बजेगी बासुरी लेकिन मैं आज इस मन से भाजपा से अनुरोत करूँगा कि कम से कम लाल कृष्ण अडवानी जी को नयाई दीजे कम से कम उनकी इच्छा पूरी करिए दिली को पून राजी का दरजा दीजे सर मेरा दूसरा भाग कि कैसे ये बिल एक संविधानिक पाफ है सर पहली चीज ये अब्यूज ओफ ओडिनेंस मेकिंग पावर जे आर्टिकल 123 जो संविधान का देता संविधान ये कहता है और वाईवी चंद्रचूर साब का एक रॉय वर्सिस जूनियों ओफ इंडिया एक बड़ा मतवपून लैंडमार्क जज्जमंट है जिसने कहा कि ओडिनेंस सिरफ आपात कालीन और विशम परिस्थितियों में लाई जाएंगे ऐसी कौन सी आपात कालीन और विशम परिस्थितियां आ गई कि आपको सुप्रीम कोट के फैसले को आच दिन के भीतर बदलना प का अपमान है सुप्रीम कोट के फैसले को आठ दिन के भीतर पांच जजों के संविधानिक पीट के सरसम्मती के फैसले को बदल के आज भारतिय जनता पाटी ने एक मेसेज दिया है कि हम सुप्रीम कोट को भी चैलेंज करते हैं सुप्रीम कोट के फैसले को भी नहीं मांगत आपको जो ओर्डर जारी करना है करो हम चंद दिनों के अंदर ओर्डिनेस लाकर उस फैसले को बदल दे दे हाव चैलेंग दे मैजिस्ट्री ओधी ओधी ओनरेबल सुप्रीम कोट सर और मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि आज कल जो ओर्डिनेस लाने की जो एक फैटिश इस सरकार ने देखी चाहे वो लैंड एक्विजिशन बिल हो चाहे वो फार्म बिल हो चाहे एडी के डिरेक्टर का एक्स्टेंशन हो जो यह सारी चीज़े ओडिनेस के माध्यम से इन्होंने करी थी इस बिल का हश्र भी वही होगा जो सारे पुराने बिलों का हुआ था सर थर्ड बिंदू कि कैसे ये बिल संगिय धांचे को एरोड करता है हमारा भारत का संबिधान और सुप्रीम कोट का 2023 का 2018 का संबिधानिक पीट का फैसला कहता है कि दिल्ली के पास एक यूनीक फैडरल आइडेंटिटी है यूनीक कॉंस्टिटूशन आइडेंटिटी है और भारत का संबिधान जो हमें संगिय धांचा देता है जो शक्तियां देता है उन शक्तियों को एंकरोज करने का काम ये सरकार करती है हमसे अफसरशाही और तमाम शक्तियां छीन कर। मैं आपको सुप्रीम कोट का वो एक वाक्य पढ़के सुनाना चाहूंगा The majority in the 2018 Constitutional Judge Bench held that while the NCT of Delhi could not be accorded with the status of a state, the concept of federalism is applicable to Delhi हम पूर्णाज नहीं हैं लेकिन फिर भी राज्य का दर्जा एक संगिय धांचे के परिपेक्ष में दिल्ली को मिलता है उसके बाद सर इन लोगों ने तो कमाली कर दिया आज बिना संभिधानिक संचोधन लाए संभिधान को बदल दिया मात्र एक Act of Parliament से जो आज तक शायद भारत के प्यास में कभी नहीं हुआ सर इसके बाद सर इसके बाद ये बिल पार्लिमेंटरी अंडमाइन करता है प्रिंसिपल्स ओफ कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिलिटी को भारत का संभिधान कहता है सर कि पर्मेनेट एक्जेगेटिव और पुलिटिकल एक्जेगेटिव मिलके लेजिसलेचर के प्रती करता है और आखरी बिंदू संभिधानिक अपराद का ये ट्रिपल चेन ऑफ अथॉरिटी को तार तार करता है सर ट्रिपल चेन ऑफ अकाउंटेबिलिटी ये होती है कि अफसर शाही की जवाब देही मंतरी को मंतरी की जवाब देही लेजिसलेचर को और लेजिसलेचर की ज जबाब दही जनता को इसमें से अगर आप अफसर शाही हटा देते हो तो फिर जबाब दही कि जो ये ट्रिपल चेन ऑफ अकाउंटेबिलिट के द्वस्त हो जाती है तो ये काम करके सम्मिधानिक अपराध एक प्रकार से सरकार ने किया है सर मेरा आखरी भाग ये कैसे एक administrative हा अब दिल्ली में किसी के घर में बिजनी नहीं आरी पानी नहीं आरा किसी के बच्चे का स्कूल में दाखिला नहीं हो रहा तो वो उपराध जपाल के पास जाएगा अपने मंत्री मुख्य मंत्री के पास नहीं जाएगा क्या लोग जानते हैं उपराध जपाल कहां रहता है उपराजेपाल कौन सी विधान सभाजे चुनाव लड़ा उपराजेपाल ने कौन सा चुनाव जीता लेकिन सारी शक्तियां एक चुनी हुई सरकार से निकाल कर उपराजेपाल को देता है यह आगे कहता है सर यह बिल कि हम LG को सोल डिस्क्रीशन देते हैं स्वयम से स्वयम के विवेक से फैसले लेने की तमाम शक्तियां आज तक उपराजेपाल और गवर्नर काउंसल आफ मिनिस्टर्स की एड एन एडवाईस से बात दे थे लेकिन यह बिल उपराजेपाल को सूपर सीडिंग पावर देता है आगे सर यह बिल जितने भी ब्यूरोक्राट्स है उन्हें एक जुडिशल अथॉरिटी बना देता है यह कहता है अफसर शाहित है कि मंतरी का फैसला सही है कि मंतरी का फैसला गलाता है और अगर अफसर को मंतरी का कोई फैसला पसंद नहीं आया तो अफसर मंतरी का फैसला लागू करने से मना कर सकते हैं और सर ये बिल, अथोरिटी, कमिशन्स और कॉर्परेशन्स बनाने की तमाम गठन करने की न्यूक्ती करने की शक्तियां सारी की सारी केंदर सरकार को दे देता है यानि कि सरकार की चाबी एक परकार से केंदर सरकार को हाथ में पकड़ा देता है सर मानिय ग्रैम मंतरी जी ने कहा था कि आम आदनी पार्टी एक सुपारी सी जितनी पार्टी है सुपारी जितनी छोटी सी पार्टी है सर ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो आजाद भारत के इतिहास का fastest growing political startup किलाती है ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने तीम बार भाजपा को दिल्ली में आराया और दो बार 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़ी जनाजेश की सरकार बनाई ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने पंजाब में भाजपा को लगबग शुने पर लाकर खड़ा कर दिया ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो 10 साल में राष्टे पार्टी बनी ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसके 161 विधायत और 11 सांसद्य और ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसका काम देखने के लिए First Lady of United States of America और United General के पूर प्रमुख बान की मून आते हैं सर्थ सर, मैं आज अपने साथी जो आंधर प्रदेश और उडिसा की सरकार चलाते हुने कहना चाहूँगा आपकी जरूर कुछ मजबूरिया रही होंगी जिसके चलते आपने ये फैसला लिया इस सरकार के इस बिल का समर्थन करने में कुछ तो मजबूरिया रही होंगी यूँए कोई बेवफा नहीं होता लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आग जब लगेगी तो बहुत दूर तक जाएगी रात इंदोरी साथ का एक बड़ा मतपून शेयर है अगर खिलाफ है होने दो जान थोड़ी है ये सब धुआ है आसमान थोड़ी है लगेगी आग तो आएंगे कई घर्जद में यहां सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है लेकिन जब आपके घर में आग लगेगी आम आदनी पार्टी आपके साथ खड़ी होगी है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ और सर मैंने अपनी बात शुरू करी थी महबारत के एक अंच्स्ते करूंगा सर सर बीच कुरुक्षेतर के मैदान में जब युद प्रारंभ होने वाला था तो युदिष्टर ने शंकनात करने से पहले एक घोशना करी और कहा कि यह धर्म धर्म की लड़ाई है मेरी सेना में खड़े मेरे पीछे जितने योद्धा है अगर उन्हें लगता है कि धर्म मेरे साथ नहीं कौरवों के साथ है तो मेरी सेना छोड़कर सामने वाली मेरी दुश्मन की सेना में जाकर खड़े हो जाएं उनकी ओर से युद्ध करें और अगर कौरव सेना में कोई योद्धा है और पांड़ों की ओर से यूद लड़ा मैं उसी बात का जिकर करते हूए आज इस सदन में बैठे तमाम सांसदों को कहना चाहता हूँ राज्य सबा कांसल अस्टेट्स है हम लोग कांसल अस्टेट्स है जहाँ जादा जिम्मेदारी बनती है राज्यों के हकों की अधिकारों की रक्षा करने की मैं मांग करता हूँ आज आप लोग पार्टी लाइन से उपर उठकर वेचार धारा से उपर उठकर सम्विदान को बचाने के लिए लोकतंतर को बचाने के लिए इस बिल को हराईए आज ये इतना हासम में दाने को और घैर कानूनी बिला अगर ये सफल हो गया तो हो सकता है आज के बाद आने वाले समय में ये लोग देश में चुना भी ना कराए चुना भी प्रक्रिया को खतम करने से बहुत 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 शुक्री जोक्तर झाले से बाद प्रक्रीज जाए